बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय, सांचे दरबार की जय। सौभाग्यशाली गुरुमुखो, आज का प्रवचन है कल्याण मार्ग। सत्य एवं सार वस्तु को ग्रहण करो। संसार में दोनों प्रकार की वस्तुएं उपलब्ध हैं, सत्य नित्य एवं सार भी और असत्य अनित्य एवं असार भी। जो गुरुमुख जन हैं, जिन्हें सत्पुरुषों की पावन संगति का सौभाग्य प्राप्त है और उनके श्री वचनों के प्रताप से नीर क्षीर विवेक हो गया है, वे सदैव सत्य सार एवं नित्य वस्तु को चाहते हैं और उनको प्राप्त करने के लिए ही प्रयत्न करते हैं। ऐसे गुरुमुख सत्पुरुषों की कृपा से अपना जन्म सफल कर जाते हैं। परम संत श्री कबीर दास जी साहब के वचन हैं कि हंसा पय को काढ़ ले, शीर नीर निर्वार, ऐसे गहे जो सार को, भव जल उतरे पार। अर्थात हंस पक्षी को प्रकृति ने यह विशेषता प्रदान की है और उसकी चोंच में यह गुण भर दिया है कि वह मिले जुले दूध और पानी में से सार वस्तु दूध को तो ग्रहण कर लेता है और असार वस्तु पानी को छोड़ देता है। दूध और पानी को पृथक पृथक करने का यह गुण केवल हंस में ही है, अन्य और किसी पक्षियों में यह गुण नहीं है। अन्य पक्षी दूध और पानी को अलग-अलग नहीं कर सकते। इस गुण को नीर क्षीर विवेक कहते हैं। परम संत श्री कबीर साहिब जी फरमाते हैं कि हंस की न्यायी मनुष्य संसार में रहते हुए सार वस्तु को ग्रहण करते और असार को छोड़ देते हैं। वे संसार सागर से पार उतर जाते हैं। संसार में दोनों प्रकार के पदार्थ विद्यमान हैं, सत्य सार एवं नित्य भी और असत्य असार एवं अनित्य भी।
जो विचारवान हैं, विवेकी पुरुष हैं, सत्पुरुषों की शुभ संगति के प्रताप से जिन्हें सत्य असत्य, सार असार एवं नित्य अनित्य को परखने वाली दृष्टि मिल गई है, वे सदैव सत्य, सार तथा नित्य पदार्थ की चाहना करते, उसे ही ग्रहण करते और उसे ही दिल में बसाते हैं। इसके विपरीत आम संसारी मनमुख मनुष्य जिन्हें संतों सत्पुरुषों की पावन संगति का सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ और जो विवेक विचार की दृष्टि से वंचित हैं, वे असत, असार एवं अनित्य पदार्थों की ही चाहना करते, उन्हें ही दिल में बसाते और दिन रात उन्हीं को प्राप्त करने के यत्न में लगे रहते हैं। बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय, सांचे दरबार की जय। सौभाग्यशाली गुरुमुखो, आज का वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जय सच्चिदानंद जी लिखना ज़रूर याद रखिएगा। जय सच्चिदानंद जी।